Good evening everyone guys आज Allahabad high court R O R O का एक order आया है। फ़र्स्ट अप्रैल थी आज, आपको पता था order आने वाला है। और वो order जो आया है उसको लेकर कैंडिडेट्स में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो कुछ और ही बोल रहे हैं, जो नॉन not selected candidate हैं वो कुछ और ही बोल रहे हैं। एक्चुअली अपने अपने तरीके से इसको इंटरप्रेट करने से लग रहे हैं सभी लोग, ठीक है। और उसका रीज़न भी ये है कि जो लैंग्वेज लिखी हुई है ना, आप चाहे इसको हिंदी में पढ़ो या इंग्लिश में पढ़ो, ये इसका एग्जैक्ट मीनिंग अभी समझ में नहीं आ रहा है। तो मैंने इसको गूगल ट्रांसलेट भी किया, कुछ लोगों ने मुझे बोला कि गूगल ट्रांसलेट कर लो इसको, तो मैंने गूगल ट्रांसलेट किया है। तो इंग्लिश वाला तो I hope कि आपने पढ़ लिया होगा ऑलरेडी, लेकिन आप फ़िलहाल आप इसको हिंदी में भी पढ़ के दे, देखिए। ये मैंने गूगल ट्रांसलेट किया है इसको, तो आपको पता ही है कि गूगल ट्रांसलेशन जो होता है वो ज़्यादा मतलब वो उतनी उतने अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है, तो हिंदी वाला भी समझ में नहीं आ रहा है, इतनी क्लिष्ट सी लैंग्वेज होती है इसकी, नहीं समझ में आ रहा है। अब मैं वो बता देती हूँ आपको जो कैंडिडेट्स अलग अलग बता रहे हैं। जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनका कहना है गाइज कि ये जो प्रक्रिया है डीबी की जो चल रही है उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं आने वाला है, डीबी कंटिन्यू चलता रहेगा, उनका कहना ये है। और वो बोल रहे हैं कि हमारे एडवोकेट ने भी यही बोला है। और बाकी बाकी चीज़ें पाँच तारीख को पता चलेंगी कि आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है, उनका कहना ये है। जबकि जो not selected candidate है उनका कहना तो वो तो कुछ आगे भी बोल रहे हैं, उनका तो कहना है कि 200 परसेंट, मतलब 100 भी छोड़ो, उन्होंने बोला 200 परसेंट री एग्जाम होने की संभावना है। तो खैर ये तो रही बात की बात। फिलहाल वो not selected candidate हैं वो बोल रहे हैं कि इसमें जो है डीबी कुछ not selected में अभी कैंडिडेट्स बटे हुए हैं, कुछ बोल रहे हैं कि डीबी तो कंटिन्यू रहेगा लेकिन इसकी जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है वो वो रोक दी गई है, उस पर रोक लगी है। तो अब आप ये बताइए फ़िलहाल जो ज्वाइनिंग वो तो नहीं हो रही है ना, फ़िलहाल ज्वाइनिंग तो अभी पता ही नहीं कब होगी, अभी तो डीबी चल रहा था, या तो डीबी पे रोक लगनी चाहिए थी, है ना। तो अभी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा इस order में कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। फ़िलहाल एक वकील से बात हुई जो दुर्वेश कुमार हैं, उनसे बात हुई, तो उन्होंने बोला कि उन्होंने यही बोला है, उनके पास एक्चुअली मेरा केस फाइल है, तो उन मैंने उनसे बात करी थी, तो उन्होंने ये बोला है कि डीबी तो कंटिन्यू चलेगा लेकिन जो ज्वाइनिंग है वो नहीं होगी, ज्वाइनिंग की प्रोसेस नहीं होगी। तो मैंने कहा सर ज्वाइनिंग पाँच तारीख तक के लिए इसमें आ, वो लगा हुआ है, रोका हुआ है, तो आप ये बताइए कि पाँच तारीख तक ज्वाइनिंग कहाँ से हो जाएगी? अब छः तक तो डीबी चलना है, तो ज्वाइनिंग से मतलब क्या है यहाँ पे, इस ऐसी रोक लगाने का मतलब क्या है? तो उन्होंने बोला कि आप ऐसा है अभी इंतज़ार कीजिए पाँच तारीख का, पाँच तारीख को देखिए कि क्या होगा क्या नहीं होगा फ़िलहाल। तो अब मैं भी आपसे यही कह रही हूँ, हिंदी में अभी आप खुद से पढ़ लीजिए, किसी और की बातों में ना आए, इंग्लिश में आप खुद से पढ़ लीजिए। और और साथ ही आप I mean Hindi and English दोनों में आप खुद से पढ़ लीजिए। इंग्लिश वाला ये रहा, जो ओरिजिनल order है पीडीएफ है जो ये, वो ये रहा, और जो इसका गूगल ट्रांसलेट गूगल ट्रांसलेशन है वो ये रहा। ठीक है, विद्वान अभि अधिवक्ताओं द्वारा प्राप्त निर्देशों के आधार पर उच्च न्यायालय के लिए उपस्थित होकर वे कहते हैं कि सत्यापन दस्तावेजों की प्रक्रिया चल रही है, जिसमें एक सप्ताह का समय लगेगा। इसलिए मंगलवार यानी पाँच चार दो हज़ार बाईस तक कोई, तक की कोई संभावना नहीं है, तक की। ठीक है, मतलब पाँच चार दो हज़ार बाईस तक की कोई संभावना नहीं है चयन प्रक्रिया के अनुसार आगे की कोई कार्रवाई। प्रार्थना के अनुसार मंगलवार यानी पाँच चार दो हज़ार बाईस को दस बजे इस मामले को रख दें। ठीक है, तो ये आप हिंदी है, इसको भी पढ़ लीजिए। फिलहाल आपकी समझ में क्या आता है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब कुछ कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स अभी भी बटे हुए हैं, आप सबको पता ही ऑलरेडी। कुछ बोल रहे हैं कि हाँ स्टे लग गई है जो डीवी पे भी, तो अब डीवी पे स्टे लगी है या नहीं लगी ये तो अब कल ही पता चलेगा, क्योंकि आज का डीवी तो हो चुका था। ठीक है, आज का डीवी हो चुका था, अब कल डीवी होता है या नहीं होता ये तो कल ही पता चलेगा, अभी अभी से कुछ नहीं कह सकते। तो वो आप जिस कैंडिडेट को किसी को जानते हो जिसका कल डीवी हो, आप उससे पूछ सकते हैं कि भाई आपका डीवी हो रहा है या नहीं हो रहा है, रोक लगी है या क्या हो रहा है, है ना। तो फिलहाल मैं, मुझे तो कुछ कहना नहीं है इस मामले में कि क्या मैटर है, ये डीवी होगा भी या नहीं होगा। अच्छा, यहाँ पे लिखा हुआ है there are no chances of any further proceedings pursuant to the selection process. तो जो लोग ये बोल रहे हैं कि डीवी कंटिन्यू रहेगा, तो क्या डीवी सिलेक्शन प्रोसेस का पार्ट नहीं है? जब सिलेक्शन प्रोसेस को पाँच चार तक I think रोका गया है, अगर जहाँ तक मुझे समझ आ रहा है, तो क्या डीबी जो है वो इसका पार्ट नहीं था सिलेक्शन प्रोसेस का? वो भी तो इसी का पार्ट है। तो फिलहाल एक्चुअली कोर्ट की लैंग्वेज ही ऐसी होती है जो ना समझ में आए किसी को भी। ठीक है, तो अब शायद सेलेक्टेड कैंडिडेट की समझ में ज़्यादा आ रहा होगा, क्योंकि वो अब कोर्ट का पार्ट हो चुके हैं, तो वो जिस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं I think वही सही हो। लेकिन अब मुझे तो पता नहीं है कुछ भी इस मामले में, जो मुझे समझ आया वो मैंने आपको बता दिया। अच्छा, इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें भी मैंने आपको सिर्फ order ही दिखाया था, मैंने अपनी तरफ से इंटरप्रेट नहीं किया था। तब भी मैंने आपको यही बोला था कि ये वाला order आया है, आप किसी को जानते हो तो जो जानकार हो, आ, मतलब कोई एलएलबी वगैरह किया हुआ हो तो उसको आप सेंड कर सकते हो इस order को, लॉ वगैरह किया हुआ जिसको ज़्यादा जानकारी हो, order वॉर्डर पढ़ने में माहिर हो, मतलब उस व्यक्ति के पास आप इस order को भेज सकते हैं, पूछ सकते हैं कि भैया इसमें क्या लिखा हुआ है। ठीक है, एग्जैक्टली हमको बता दिया जाए तो आप भेज सकते हो इस order को किसी के पास। फिलहाल मैंने तो आपके सामने दोनों पक्ष रख दिए हैं कि कैंडिडेट सेलेक्टेड क्या बोल रहे हैं, not selected क्या बोल रहे हैं। हाँ, लेकिन एक बात और अब आप सुन लीजिए कि आज की जो बहस थी वो जो हमारे वकील ने बताया, मैं हम तो वहाँ पे प्रेजेंट नहीं थे, सच्ची बात तो यही है कि हमने खुद नहीं देखा अपनी आंखों से, लेकिन जो बताया गया है वही हम आपको बता रहे हैं।
कि आपको भी पता है कि सिद्धार्थ खरे ये केस लड़ रहे थे, सिद्धार्थ खरे अशोक खरे के बेटे हैं जो कि, और अशोक खरे जो कि एक बहुत ही सीनियर वकील हैं, ठीक है। तो जैसे ही वो कोर्ट में गए थे तो एक्चुअली सभी बड़े सीनियर वकील होते हैं तो जजेस भी उनका सम्मान करते हैं, क्योंकि वो जो जजेज होते हैं ना वो भी उन्हीं के बीच से निकल निकल कर बनाए जाते हैं। ऐसा नहीं होता है कि मतलब ठीक है, आपको भी पता होगा कि टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस जिसको उसको जज बना दिया जाता है, तो आप सब भी जानते हो इस, इन प्रोसेस के बारे में। तो वो भी उन्हीं के बीच से निकल के जाते हैं तो उनका बहुत सम्मान किया जाता है, ऐसी बात नहीं है। तो जब मंजू रानी चौहान जो ऑनरेबल मैम थी जज, उन्होंने देखा कि ये खरे साहब आए हैं तो उन्होंने भी मामले को ना एकदम से अच्छे तरीके से लिया, ठीक है। एनटीए के अधिकारी जो उनको कुछ समझ ही नहीं रहे थे, आ, मतलब खरे साहब को, वो बोल रहे थे कि हमने ऐसा किया है ऐसा किया है, तो उन्होंने बोला था कि आपको समझ नहीं आ रहा है कि आप किसके सामने बात कर रहे हो, है ना। तो मतलब ऐसा लग रहा था कि हमारे इस मामले में कुछ हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, और आज किसी ना किसी चीज़ पर तो रोक लगी है, अभी किस पे लगी है ये समझ में अभी किसी की भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फिलहाल आगे जो update मिलेगी वो भी आपको update दी जाएगी। और और तो बस यही कि आज जो बहस हुई थी टाइपिंग को लेकर बहुत ज़्यादा बहस हुई आज, टाइपिंग को लेकर बहुत ज़्यादा बहस हुई आज। खरे साहब ने बोला था कि, उन्होंने बोला कि हमने जिन्होंने पाँच सौ टाइप नहीं कर रहे उनको हमने फेल किया है। तो उन्होंने बोला कि कैंडिडेट्स का कहना है कि उन्होंने आ, मतलब जैसे मैं मैं खुद अपनी बताऊं, मैंने पाँच सौ वर्ड टाइप किए थे पूरे, वहाँ पे लिखा हुआ आ गया था कि you can not type exceed word, तो तब मैंने बंद किया था, लेकिन फिर भी मुझे फेल कर दिया गया था। और हाँ, वही सेम कंडीशन मेरी ए आर ओ में भी थी, तो वहाँ पे मैं पास हूँ। तो ऐसे कैसे किया उन्होंने? तो यही चीज़ उन्होंने उनसे पूछी एन टी ए के जो ऑफिसर्स वहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव थे एन टी ए के उधर से, तो उन्होंने बोला कि जिन्होंने 500 से कम वर्ड टाइप किया हमने उनको फेल किया है। तो उन्होंने बोला कि, कि कैंडिडेट्स ने उनचास पॉइंट नौ नंबर पाए हैं, उनको भी आपने फेल किया है, क्या उन्होंने सारे चार सौ निन्यानवे वर्ड उन्होंने सही टाइप किए थे? उन्होंने ये पूछा। उनका मतलब उनसे कोई जवाब देते नहीं बन रहा था, उनसे कोई जवाब देते नहीं बन रहा था, और बहुत तगड़ी बहस हुई थी इस चीज़ को लेकर भी। तो और ये चीज़ हमें एक्चुअली मैंने मैं खुद नहीं बोल रही हूँ इस चीज़ को, ये वकील के द्वारा बताई गई है, ठीक है। और बाकी और भी कोई update होगा तो आपको दिया जाएगा। और अभी के लिए फ़िलहाल के लिए इतना ही। अब अपने अपने तरीके से इस order को सब लोग इंटरप्रेट कर रहे हैं। अब कल देखने से पता चलेगा कि कल डीबी होता है या नहीं होता है, ठीक है। और आप भी इसको किसी को सेंड करके देख लीजिए, कोई ज़्यादा जानकार हो लॉ वगैरह का तो वो आपको बता देगा कि क्या क्या है इसमें क्या नहीं है। हमें तो जहाँ तक समझ आ रहा है कि सिलेक्शन प्रोसेस का पार्ट ही होता है डीबी, तो I think DB पे भी रोक लगी हो, लेकिन वकील का कहना है कि ज्वाइनिंग पर रोक लगी है, तो ज्वाइनिंग तो अभी हो ही नहीं रही, उस पर रोक लगाने से क्या फ़ायदा है बताओ। ज्वाइनिंग तो जब होगी तब होगी ना, अभी तो ज्वाइनिंग हो ही नहीं रही, अभी तो जो प्रोसेस चल रहा है उस पर रोक लगती तो तो आ, समझ में आता कुछ, ठीक है। तो आ, मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।